नमस्कार, और आप सभी लोगों का स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Computer G। और आज के अपने इस लेक्चर में हम देख रहे हैं अपने m2R5 के मोस्ट Importent question जो हमारे Practical Exam में आ सकते हैं। चलिए समय को ना बर्बाद करते हुए देखते हैं अपना आज का सवाल। सवाल क्या कह रहा है, आपको एक HTML page बनाना है। चलिए हाँ भाई, HTML page बनाते हैं। और इस HTML page में क्या चीज़ होना चाहिए, तो इस HTML page में एक आपको टाइटल देना है जिसमें आपका टाइटल होना चाहिए अबाउट माई सिटी। ये आपका टाइटल होना चाहिए, ठीक, टाइटल आ गया। उसके बाद आना चाहिए place your city name at the top of the page in large text in blue colour, मतलब आपके शहर का नाम जो हो वो बड़े टेक्स्ट में हो ब्लू कलर के, ठीक है। क्या चीज़, आपके शहर का नाम ऊपर की तरफ हो, बड़े टेक्स्ट में हो और ब्लू कलर का हो। इसके बाद क्या कह रहा है, at the name of landmark, मतलब पहचान चिन्ह, जो शहर का जैसे लैंडमार्क होता है ना, जो फेमस प्लेस होती है जिसके थ्रू आपका घर पहचाना जा सके, जैसे लिखते हैं in front of civil court, तो ये लैंडमार्क है। In your city each in different colour, city में जो लैंडमार्क है उसको अलग अलग कलर में लिखना है, स्टाइल अलग होनी चाहिए, टाइप फेस अलग होना चाहिए, ठीक है, मतलब आपको अलग अलग तरीके से लिखना है। इसके बाद one of the landmark your college name should be blinking, मतलब इसमें आपका लैंडमार्क जो रहेगा कॉलेज नेम वो आपका ब्लिंकिंग, मतलब ब्लिंक मतलब जलता बुझता होना चाहिए, ठीक है, ब्लिंक करता होना चाहिए। इसके बाद add scrolling text with the message of your choice, मतलब एक आपका मैसेज जो है स्क्रॉल करता हुआ चलता हुआ होना चाहिए और इसमें आप कुछ भी अपने मन का लिख सकते हैं। तो ये हमारे क्वेश्चन की डिमांड है। चलिए देखते हैं ये वेब पेज बन के किस तरीके से आपको दिखेगा। तो इसको मैं करता हूँ कैंसिल, मिटाता हूँ यहाँ पर, और ये वेब पेज हमने बना रखा है और ये दिखाएगा आपको क्या डिमांड है। तो ये हमारे वेब पेज की डिमांड है कि आपको सबसे ऊपर जो है एक हेडिंग लिखनी है, उसके बाद आपको लैंडमार्क लिखना है, उसके बाद आपका एक टेक्स्ट है जो जलता बुझता है, और ये आपका जो है मतलब एक टेक्स्ट है जो चलता हुआ दिखता होना चाहिए आपके सामने। अब ये आप वेब पेज देख लीजिए कैसा बना हुआ है। अब ये किस तरीके से बनेगा उसकी बात हम करने जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, समझाने का प्रयास करूंगा। तो मैं इसकी कोड खोल लेता हूँ, एक तरफ सेट कर लूँगा आपका कोड और एक तरफ वेब पेज। देखिए इस तरफ आपका वेब पेज है और कुछ इस तरीके से आपका कोड किया गया है। चलिए ध्यान से देखते हैं एक एक लाइन को। तो यहाँ पर मैं शुरू जो करूँगा वो यहाँ से करूँगा, आपका जो HTML है, उसके बाद आपका HTML tag से शुरू होता है, कोई भी HTML का डॉक्यूमेंट हो, और ख़त्म भी किस पे होता है, आपका HTML पे भी होता है, कई बार बता चुका हूँ। ये देखिए HTML पे ही ये आपका ख़त्म है। उसके बाद आपका हेड सेक्शन आता है। हेड सेक्शन क्या होता है, जो आपके वेब पेज में ऊपर वाला हिस्सा होता है उसे आप हेड सेक्शन कहते हैं। इसलिए वीडियो देख लीजिएगा तो अच्छे से बताया है। टाइटल हमने रख दिया अबाउट माई सिटी, क्योंकि कहा था टाइटल आपको रखना है अबाउट माई सिटी, और टाइटल रखने से आपका क्या होता है, देखिए यहाँ पर चीज़ें आ जाती हैं। टाइटल के अंदर जो भी चीज़ लिखेंगे वो यहाँ पर आपकी दिखेंगी। हमने टाइटल क्या रखा है, अबाउट माई सिटी, तो यहाँ पर आपका अबाउट माई सिटी दिख रहा है। चलिए उसके बाद यहाँ पर स्टाइल जो है सेट की गई है सीएसएस की मदद से, और ब्लिंक करने की बात की गई है, किस तरीके से ये ब्लिंक होगा, कितनी देर में ब्लिंक होगा, ये चीज़ यहाँ पर हमने आपकी सेट कर दी है। चाहें तो इस चीज़ का आप इसी समय स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसकी सहायता से आप चीज़ों को ब्लिंक करा सकते हैं। अभी इसका यूज़ नीचे किया गया है, वो मैं आपको समझा दूंगा, एक बार देख लेंगे तो समझ जाएंगे, कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आपने अभी ले लिया होगा। इसके बाद नीचे चलते हैं और क्योंकि ये सारी चीज़ें बॉडी सेक्शन में हैं तो यहाँ पर हमने शुरू किया अपना बॉडी टैग। देख रहे हैं ये बॉडी टैग यहाँ पर शुरू हो गया है और फिर नीचे यहाँ पर बॉडी टैग बंद हो गया और इसी के अंदर सारी कहानी हमने की है। अब चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने क्या किया है, पहले आपका एच वन यूज़ किया है क्योंकि ये जो चीज़ है ये हेडिंग में है, तो एच वन टैग यहाँ पर शुरू हुआ है और इसी लाइन में हमने एच वन टैग को ख़त्म कर दिया है। देखिए कुछ इस तरफ जाकर देखेंगे तो यहाँ पर एच वन टैग ख़त्म हो गया। अब इसमें दिख नहीं रहा, मैं इसको चलिए थोड़ा सा और खींच लेता हूँ ताकि आपको दिखाई दे, ठीक, थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं, हाँ ये हो गया। चलिए ये आपका एच वन टैग यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर इसके अंदर मैंने लिख दिया पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर, ये आपका सबसे ऊपर आ गया। फिर हमने एच थ्री लिया क्योंकि सबसे बड़ी हेडिंग ये वाली होनी चाहिए, तो एच वन दे दिया है, उससे छोटा हम देंगे तो इसे एच टू या एच थ्री देना था, तो हमने एच थ्री दिया और इसमें फेस इसका बदल दिया है क्योंकि इसने कहा था कि आपका जो अलग अलग टेक्स्ट होगा, अलग अलग लैंडमार्क होंगे, उसके अलग अलग फेस होने चाहिए। तो पहले में मैंने रखा था ये देखिए इम्पैक्ट, तो दूसरे में एरियल, फिर इसमें मैंने सेरिफ रख दिया ताकि तीनों अलग अलग डिज़ाइन में दिखें। देखिए जैसे इसकी डिज़ाइन कुछ अलग दिख रही है, इसकी डिज़ाइन कुछ अलग दिख रही है, इसकी डिज़ाइन कुछ अलग दिख रही है, बिना किसी समस्या के आप समझ रहे होंगे। इसके बाद जो एच वन है इसमें क्लास ब्लिंक का उपयोग किया गया है जो कि ऊपर मैंने दिखा दिया है आपको। अलाइन सेंटर किया गया है इसलिए ये Computer G बीच में जलता बुझता दिख रहा है और बीच में हमने Computer G रख दिया और क्योंकि इसको हेडिंग बनानी थी तो एच वन टैग के अंदर हमने इसको रखा है। और आखिरी में जो O level practical examination admit card available है, यहाँ पर एक, आ, आ, ये जो लिखा है इस चीज़ को हमें मूव कराना था, तो कोई भी चीज़ को मूव कराना हो तो उसको मार्क्यू टैग के अंदर रखते हैं, तो यहाँ पर मार्क्यू टैग हमने यूज़ किया है। और अगर मार्क्यू टैग का डायरेक्शन भी आप चेंज करना चाहते हैं तो मार्क्यू टैग के अंदर आप एट्रीब्यूट यूज़ कर सकते हैं डायरेक्शन वाला, कि डायरेक्शन अप डाउन या जिस तरफ आप चाहते हैं उसे मूव भी करा सकते हैं, ठीक। तो इस टेक्स्ट को कहा गया था मूव कराने के लिए। देखिए क्या बात कही थी इन्होंने, इन्होंने कहा था अपना जो टेक्स्ट है, सॉरी इसको मिटाता हूँ, यहाँ पर आपका स्क्रॉलिंग टेक्स्ट होना चाहिए जो मैसेज आप मूव कराएं उसका। तो यहाँ पर देखिए हमने स्क्रॉलिंग टेक्स्ट आपको अवेलेबल करा दिया है और ये पे, ये वेब पेज आपके सामने रख दिया है। स्क्रीनशॉट लेने का टाइम है तो ये देखिए आपका टाइम मैं स्क्रीनशॉट लेने का बना देता हूँ। ये देखिए एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर बन सकता है आपका, ठीक, ले लिया। चलिए नीचे आए, एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लेंगे तो आपका तैयार ये हो जाएगा। थोड़ा सा मैं ज़्यादा गोरा हो गया हूँ क्योंकि लाइट आ गई है, लाइट नहीं थी जब ये रिकॉर्ड कर रहे थे। बाकी चैनल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है, तो अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहें तो क्यू आर कोड आपको दिख रहा होगा, इससे आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। हम किसी भी तरीके की पेड सर्विस नहीं प्रोवाइड करते हैं। o level का पूरा practical, O level की पूरी थ्योरी, पूरा नोट्स हमने फ्री में ही अवेलेबल कराया है। आप चैनल पे 400 वीडियो है, आप चेक कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अच्छे कंटेंट के साथ। चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।